Namaskaar Dosto, स्वागत है आपका quality mantra में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में रिव्यू करने जा रहे हैं oreo biscuits का। और ये जो oreo biscuit है वो इतने ज़्यादा फेमस हैं कि आपको लगभग हर शॉप पर ये मिल जाएंगे। सो अगर आप oreo biscuits को खाते हो या नहीं भी खाते तो इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें, मीन्स स्किप बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होने वाली है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। सो दोस्तों ये है हमारे पास ये दो oreo biscuit के पैकेट। एक है ये दस रुपये वाली पैकिंग जिसमें केवल पाँच बिस्किट आते हैं, और एक है ये तीस रुपये वाली पैकिंग जिसकी क्वांटिटी होती है एक सौ बीस ग्राम्स की। सो एक चीज़ तो यहाँ से क्लियर हो जाती है कि इन बिस्किट्स का जो प्राइस है वो थोड़ा ज़्यादा होता है और क्वांटिटी इनकी कम होती है, मीन्स हर कोई इसे अफोर्ड नहीं करना चाहेगा। सो दोस्तों अब एक मैं बात करूँ कि अगर आपको ज़्यादा भूख लगी है तो ये दस रुपये वाली पैकिंग आपके लिए काफ़ी नहीं है, क्योंकि पाँच बिस्किट आपकी भूख को नहीं मिटा पाएंगे। लेकिन इसके साथ आपको क्या करना होगा कि आप इसके साथ आप दूध ले सकते हो, या चाय ले सकते हो, या आजकल जो नया ट्रेंड चला हुआ है oreo शेक का, वो भी आप ले सकते हो। दोस्तों oreo शेक के बारे में बता दूं कि oreo शेक बेसिकली एक तरह का शेक ही होता है जिसमें इन बिस्किट्स को अच्छे से मिक्स करके ग्राइंड करके उसमें डाला जाता है। मीन्स उसका टेस्ट जो है वो बहुत ही अच्छा बन जाता है, काफ़ी अच्छा टेस्ट उसका जो है बन जाता है। दोस्तों जिन लोगों ने oreo शेक पिया हुआ है वो नीचे कमेंट सेक्शन में अपने व्यूज़ जो है ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि इन बिस्किट्स में ऐसा खास क्या होता है कि ये बिस्किट्स बाकी बिस्किट्स के कंपैरिजन अलग होते हैं, कि क्यों ये बिस्किट ज़्यादा फेमस हैं। तो देखिए अगर मैं एक बिस्किट की बात करूं, एक सिंगल oreo biscuit की, तो उसमें आपको काफ़ी अच्छे न्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं, जैसे कि एनर्जी। सो, इसके एक बिस्किट में आपको अड़तालीस के सी एल एनर्जी मिल जाएगी। यकीन मानिए एक बिस्किट में इतनी क्वांटिटी में मिलना मिलना काफ़ी मुश्किल है। मीन्स एक बिस्किट में आपको काफ़ी अच्छी क्वांटिटी मिल, में एनर्जी मिल जाती है। तो दूसरी चीज़ है वो है प्रोटीन। प्रोटीन थोड़ी कम होती है, ज़ीरो पॉइंट फाइव ग्राम एक बिस्किट में। फिर बात करते हैं कार्बोहाइड्रेट्स की। सो, एक बिस्किट में आपको सात ग्राम कार्बोहाइड्रेट्स मिल जाते हैं, जिसमें कि चार ग्राम शुगर्स होते हैं बेसिकली। उसके बाद फैट्स की बात करूँ तो एक बिस्किट में आपको दो ग्राम फैट्स मिल जाते हैं। और एक चीज़ जो मुझे इस बिस्किट्स की बिल्कुल अच्छी नहीं लगी वो है कि सोडियम, यानी कि साल्ट का अमाउंट। इन बिस्किट्स में सोडियम काफ़ी हाई क्वांटिटी में होता है। इसके एक बिस्किट में आपको पचास ग्राम सोडियम देखने को मिलेगा और यकीन मानिए ये सोडियम की अमाउंट काफ़ी ज़्यादा है। सो जिन लोगों का बीपी थोड़ा बढ़ता है, मीन्स बीपी की प्रॉब्लम है, तो उन लोगों के लिए बिस्कुट बिल्कुल भी सही नहीं है। मीन्स एक बिस्किट में पचास ग्राम सोडियम, और ये काफ़ी ज़्यादा अमाउंट है। मीन्स बीपी वाले पेशेंट्स के लिए ये बिस्किट्स बिल्कुल भी सही नहीं है। सो दोस्तों ये थी इसकी न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन। चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स की, मीन्स किन किन प्रोडक्ट से इन बिस्किट्स को बनाया जाता है। इन बिस्किट्स के इंग्रेडिएंट्स में आपको देखने को मिलेंगे व्हीट फ्लोर यानी कि कणक का आटा, फिर शुगर, फिर वेजिटेबल फैट, कोकोआ सॉलिड्स। और देखिए ये जो सारे इंग्रेडिएंट्स हैं वो सारे के सारे नेचुरल प्रोडक्ट ही हैं। आप देख सकते हैं यहाँ आपको एक ग्रीन डॉट देखने को मिलेगी, जिसका मतलब है कि इन इंग्रेडिएंट्स से आपको कोई साइड इफेक्ट वगैरह नहीं होने वाला। लेकिन दोस्तों एक बात है कि जिन लोगों को कणक से एलर्जी है, यानी कि वीट से एलर्जी है, तो उन लोगों के लिए बिस्कुट ये सही नहीं है, उनके ऊपर ज़रूर कोई इसका साइड इफेक्ट देखने को मिल सकता है। और दोस्तों यहाँ मैं आपको एक एक इंटरेस्टिंग बात बता दूँ इन बिस्किट्स के बारे में ये जो हमारे पास बिस्किट है यानी कि थर्टी रुपये वाला, इसकी क्वांटिटी होती है एक सौ बीस ग्राम्स की। और ये जो दस रुपये वाला पैकेट है, सो अगर आप तीन पैकेट खरीदोगे दस रुपये वाले तो उस उसमें आपको ज़्यादा क्वांटिटी मिल जाती है। मीन्स अगर आप तीन पैकेट खरीदोगे दस रुपये वाले तो उसकी क्वांटिटी कितनी हो जाएगी, पचास प्लस पचास प्लस पचास यानी कि एक सौ पचास ग्राम्स की। सो अगर आप तीन पैकेट खरीदोगे या दस वाले तो उसमें आपको एक सौ पचास ग्राम मिलेगा और इस तीस रुपये वाले में आपको एक सौ बीस ग्राम्स मिल रहा है। लेकिन दोस्तों फ़र्क एक है कि यहाँ फ्लेवर का थोड़ा सा फ़र्क होता है। ये जो फ्लेवर है वो है चोको क्रीम oreo और ये जो फ्लेवर है वो है ओरिजिनल oreo. सो फ्लेवर में थोड़ा सा फ़र्क होगा, लेकिन अगर आप तीन पैकेट खरीदोगे दस वाले तो उसमें आपको ज़्यादा क्वांटिटी मिल जाएगी। सो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि क्या ये बिस्किट आपको खाने चाहिए, मीन्स बिस्किट आपके लिए अच्छे हैं। तो जी हाँ, ये बिस्किट आपके लिए बहुत ही अच्छे हैं। मीन्स एक तो इनका जो taste है वो बहुत ही अच्छा होता है, आप यकीन मानिए इनका जो taste है वो बाकी बिस्किट के कंपैरिजन बहुत ही यूनिक होता है, यानी काफ़ी अच्छा चॉकलेट टाइप taste इनका होता है। और दूसरी बात है कि इनसे जो न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं हमें वो बहुत ही अच्छे हैं, मीन्स एनर्जी वगैरह इनसे काफ़ी अच्छी जो है मिल जाती है। लेकिन जिन लोगों को बीपी की प्रॉब्लम है तो उन लोगों के लिए अच्छे नहीं है, क्योंकि सोडियम की मात्रा इसमें हाई होती है। सो दोस्तों ये था इन बिस्किट्स का रिव्यू। सो अगर आप इन बिस्किट्स को खाते हो तो अपने जो व्यूज़ हैं वो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। सो इस वीडियो को आप लाइक ज़रूर कर दीजिए और अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर अक्सर इस तरह के रिव्यूज़ आते रहते हैं। तो जल्दी मिलेंगे एक और नई मज़ेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।